संधान सेटलाइट ना माध्यम थी जोड थी कड़ी एटले संधान नमस्कार विद्यादे मित्रो मारो नाम डॉक्टर संधाईशा विलवई कोलेज मा आचारिय तरीके सेवाव आपूछू मित्रो आज आपने केमेश्ट्री मा स्पेक्ट्रसकोपी विशय नो प्रारम भिक परीचाई मिढवीशू मित्रो SYBSC ना सिलेबस नी अंदर UV स्पेक्ट्रसकोपी नी थी आपड़े स्पेक्ट्रसकोपी भणवानी सरुवात करिये छिए त्यार बाद TY नी अंदर D1D9 रेक्ट्रोनी स्पेक्ट्रा मौसबार स्पेक्ट्रसकोपी आईयार स्पेक्ट्रसकोपी एनेमर स्पेक्ट्रसकोपी अने त्यार बाद MSC पुस्ग्रेजुशन नी अंदर आपड़े C13 NMR spectroscopy, mass spectroscopy, जिवी घणिवदी spectroscopy नो अभ्यास करिये छिए मित्रो आ spectroscopy टेक्निक जे छे ए एनालिसिस मां खास करने संयोजनों एनालिसिस मां खुबज महत्वनू अंग छे महत्वनू टूल्स से साधन छे अने आनों उप्योग अत्यारे इंडरस्ट्री मां व्यापक मने थही रहे हो छे अने एना सीवाई पदार्थनू एनालिसिस लगबग असक्य जेवु रहे हो छे तो आवी अगत्यनी ब्रांच जारे होई त्यारे एना पायाना ख्यालों कया छे एना विशे जो आपड़े माहिती ना मेड़े विए तो ए बरोबर कहवाए नहीं एला मित्रों सव प्रथम हुँ जेवाद करी इसके आपड़े जानी है छे कि कुद्रत नी अंदर कोई पण संयोज अचे सुध्ध स्वरूप मां मड़तू न थी बजाज संयोज जनों चे ए मोटे बागे मिश्ध स्वरूप मां लावव उपड़े जुधी जुधी सेपरेटिंग टेक्निक्स नों प्योग करवा मां आवे छे मित्रों एनालिसिस मुख्यत वे त्रण विभाग मां व्यांची शकाई छे तम्हें तमारी स्क्रीन उपर जोई शको छो के एनालिसिस नी टेक्निक्स से मुख्यत प्रण प्रकार नी छे एक सेपरेटन टेक्निक्स के जैनी अंदर एक करता वधारे पदार्थोनों जे मिश्रण होए एननों आईसोलेशन एमारी सुद्ध पदार्थों छुटा पाडवा मां आवे छे आ सेपरेटन टेक्निक्स नी अंदर केमिकल मेथडों पर उप्योग करवा मां आवे छे खासकरीने SYBAC ना जे अभ्यासक्रम मां छे बे पदार्थोनों कार्बनिक पदार्थोनों मिश्रण तमने आपपामा आवे छे दोस्तों अने एहमा थी आपने केमिकल पद्धती द्वारा दार के एसीड अने बेजनों मिश्रण तमने आपेलू होई तो तमने बाइकार्बोनेट द्वारा एसीड ने ओगाड़ी लो छो त्या बाद गालं करी अने बेज ने अध्राविय स्वरूपय तमने चुटो पाड़ों छो अने जे ध्राविय एसीड जे प्लिस्टेट सुटों पाड़ी मल में एन्यं पुणह उक्षिय पीत करी औने तमने एसीड चुटो पाड़ी चको छो आम रासानिक पद्धती द्वारा पन तमें सेपरेशन करी शक्को चो आउपरांत वीविद इंस्ट्रूमेंटल टेकनिक्स हो पन अत्यारे अवेलेबल छे अने एनी अंदर खास करीने जे क्रोमेटोग्राफिक टेकनिक्स से अमा पेपर क्रोमेटोग्राफी, थीन लेर क्रोम अने लिक्विड क्रोमेटोग्राफी मा पन HPLC अने UPLC अल्ट्रा परफोर्मेंस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी पन अत्यारे पुषकल प्रमाणमा उप्योग मा लेवाए छे मित्रों आ सेपरेटिंग टेकनिक्स द्वारा एक करता वधारे पदार्थोनू अलगी करण रूपे मडला पदार्थने त्यार बाद एननुं क्वालिटेटिव औने कौंटीटिव औनालीसिस खुलामो अवह थेす。 मित्रों सुद्ध पदार्थिंग आंदर कया कमीएत पत्वा हम्वह थे आप्रकार्मनु एणालिसिस जेछे च्टेटीव एनालिसिस के वामा आवे चे अने तत्वों कार brig Lexine hydrogen नाइटों केटला प्रणाणल मां अवाथ। से वीवीद तेमां अनुञ प्रणाण केटल लू न boils आप लिmore eco करें अहां हिले हनलिड सक्षरब चारल सकत मां कौने अध kij जिसे ख़र जामी सब्सक्राइब है अधनी शरी dwarf शेक Kr zwecksШ ख़र लेते सती में गएक कवहीं क्यारी सब्सक्सक सब्सक्राइब हां तो हैनी यह जाणवा माट तम्हें बाइकारबोनेट नाखो तो उभरा आवे छे तो यह एनिवर धर हम थाओ कि टेस्ट पन क्वालिटेटीव यह जी आपक्वारीकर जीरिक समुनिंए यह जीरी सूचवे छे तो मित्रो आप दा केमिकल टेस्ट द्वारा आपने क्वालिटे लिवान दोट्राइशन नी अंदर तमे अजान्या कोई पन सॉल्यूशन नू जानीती सांधरतावाडा ध्रावण साथे अनुमापन करो छो औने अनुमापन जनतरे केटलू कद वप्रायु श्टान्डर सॉल्यूशन नू एना अधारे तमे गणतरी करी अने केटला अधानमां कंपाउंड हाजर शे एनुमाप काडी शको छो आम वॉल्यूमेटिक अनालीसिस देछे एमा आपने जथ्थू नकी करी छेले के कॉंटिटीटी नकी करी छे ये परिणामे येने कॉंटिटीटीटीव अनालीसिस केवा मावे छे मित्रों गरिवेमेटीक अनालीस पन अभ्यास तमें करी चुक्या छो तो आज सेपरेसन टेकनिक्स्नी वाद करिए कॉलिटीटीव अनालीसिस करिए क्वंटिटीटीव अनालीसिस। हाँ त्रणे माँ केमिकल मेथडों नो सरुवात माँ उप्योग थतो तो पन आ कॉलिटेटिव मेथडों जेछे एहनों उप्योग करती वखते मोटे भागे ए घणबदों समय मागी लेती ती एक खर्चाल हती और यहना परिणामों पन चोकसाई पूर्णन होता और परिणाम त्यार बाद लगबग अधार्मी सदीनी सरुवाती इंस्ट्रूमेंटल टेक्निक्स नो उप्योग सरुवात मित्रों इंस्ट्रूमेंटल टेक्निक्स नी अंदर जे प्रयोगों तमे सुचक नो उप्योग करी ने कदमापक प्रुथक करन एसेड़ बीड ट्राइटरेशन तम्हें लेबोर्टी मां केमिकल मेथर द्वारा करता था एज पद्धती पीएश मेट्री, कंडक्टोमेट्रिक, पोटेंशियोमेट्रिक आवा विवीद ट्राइटेशन मारपते पन शरू थाई अने एना परिणामों वदू चोकसाई पूर्ण वाया, बाउज ओचा प्रमाण मां पदातनी जरूरियात रहती ती, आम इंस्ट्रूमेंटल पद्धती वदू चोकसाई पूर्ण अने ओचा खर्च वाड़ी एले के एकनोमिक मालूम पड़ी तो इंस्ट्रूमेंटल पद्धती जेशे ए वदू जड़पी पन होवाने कारणय ए वदू पोपिलर बनी मित्रो हाल इंस्ट्रूमेंटल पद्धती नों उप्योग इंदर्ष्ट्री मां एनालीशिस माटे व्यापक पने थाई रहे हो छे अन्ना आ इंस्टुमेंटल टेक्निक्स नी अंदर सौथी अगत्य नी अने महत्वा नी जो टेक्निक्स कोई होए तो ये स्पेक्रोस्कॉपिक टेक्निक्स चे अन्ने मित्रो तमने जानी ने आश्चरिय थे से के हाल कोई पर संयोजननों एनालिसिस ए स्पेक्रोस्कॉपिक ट येमीकल पद्धाती हो थी ये वक्षत एनालीसीस ततवत हो तू. एसी वाए पण गणावदास सैयोज जनो जारेत जोई वर्षते मां 30-34-40 वर्ष एक संयोजनों साच्यु बंदरान सोधवा मत हता था तो मित्रो आजना जमानामा रोजना 1000 लाखो संयोजनों बनता होई यह जमाना ने अंदर जो जुनी पुराणी केमिकल पद्रजनों उप्योग चालू राखवा मां आवे तो संयोजनों नूँ एनालेसिस थाई ना शके अने असंक्य संयोजनों बनावया पची पन एनू एनालेसिस थाया सीवाई ए ओडखाया सीवाई ना पड़े आरे तो आजनी जरुयात ना संधर्ममा वीचारिये तो स्पेक्रोस्कोपिक टैक्रिस खुब जड़पी अने बहुज इमिजियेट आपने परिणामों आपे वी पद्धती छे अने परिणामे एनू महत्व खुब जविशेश छे मित्रो 1903 मा तमें स्क्रीन उपर जुई शको जो लगभग स्पेक्रोस्कोपि नी शरुवात थाई अने आजे एना सीवाई कोई पन एनालिसिस करवू लगभग शक्य नथी UV, Visible, IR, NMR, EMR, X-ray, MOSBAR अने मास स्पेक्रोस्कोपी जेवी असंक्य स्पेक्रोस्कोपी ओ आजे अवेलेबल छे अने एना ध्वारा पदार्थना विवीद पासाओनों क्वालिटिटिव अने कॉंटिटिटिव अभ्यास करवा मा आवे छे मुख्यत वै स्पेक्रोसकोपी टेक्रीक्स ने आध्यास कॉलिटिटिव अने कॉंटिटिटिव वाद थाये छे время जार्य आपने स्पेक्रोस्कोपी नी वात करता हो हिये तोमयेल hé आपना न तो कोई जानिये ची यह आपने थुड़ाक फिजिक्स ना पायाना सिद्धान तो अना तरंग साथे संक्रायला पदो विशेपन माहिती मिलवीशू मित्रों तमें यह जुई शको छो क्या तरंग जेचे गती करेचे तो आ उपरम भाग चे शुरूंग केवाई छे जे टोचनु भाग चे अना गर्त केवाई छे तो बेक रमीक शुरूंग वच्चे नू जे अंतर जेचे अना तरंग लंबाई केवा माहिचे मित्रों अहीं एक वाद आपने खास ध्यानमा लईए के तरंग जेचे एनू एक साइकल कोने केवाई प्रश्ण तो अहीं थी तरंग शरू करी औने आटले सुधी पूर्ण थाए औने एक साइकल अत्वा तो एक चक्र केवा माहिचे तो मैं केम केवा माहिचे आने दारों क मित्रों तरंग साथे ये संक्रायला पदू आपने जानवा होई तो सव प्रथम प्लैंक नो समिकरण जेचे नो आपने अभ्यास करवा पड़े स्क्रीन प्रथम में जो ही शको छो के e is equal to h new e जेशे ए तरंग नी शक्ती शे h जेशे प्लैंक नो अचडांग छे औने new जेशे आवरूत्ती शे अवे आवरूत्ती बराबर c अपन लेंबडा चे प्रकास्नों वेग भाग्या तरंग लंबाई इटले अही या एनी मुल्य मुगता h c अपन लेंबडा थाई शे अने व 1 अपन लेंबडा बराबर न्यू बार ये लेके तरंग नंबर तरंग संख्या तरीके उडखवा महावे छे इटले वन अपन लेंबडा नी जग्या आपने new बार मुगता h c न्यू बार थाई तो आम त्रण समी करण आपनने प्राप्था e is equal to h new e is equal to h c अपन लेंबडा साथ है तो एनर्जी उपरांद बिजा त्रण पदो नो एनर्जी साथ है सू सबंद छे एनी आपने वाद करिए तो आ समी करण पत्ती जूई शक्या के कि एच प्लैंक नो अचलांग छे इटले शक्ती तरंग नी अने आवरुत्ती बन्ने सम प्रमाण मां छे हुआ अपने कि नमेश्यक कुछ ughट है तरंग लंबा जीए लेंबडा एच्कती ना व्यस्त प्रमाण मां छे इटले जो तरंग नी तरंग लंबाई तो शक्ती ओची होई शे तो आम मित्र आपण कही शक्के हे कि तरंग अने तरंग शक्ति औने तरंग लंबाई बन्ने व्यस्त प्रमाण माँ होई छे आउपरां तरंग नंबर तरंग आख जैने कहिए छे आपड़े एपण संप्रमाण माँ छे मित्रो अहिया थोड़ी का वाद आपड़े एक करी लेए के बिजू समीकरण छे हमें E is equal to S C अपन लेंबडा तमें जोशो तो यहमां तमने देखा से के H अने C बे अचल पदो छे तो जो तरंग लंबाई वदे तो सक्ति घटे छे इवी आपड़े वाद करी पर जो तरंग लंबाई नहुं अचल कर दो ले कोई निश्तित तरंग लंबाई धरावता तो तरंग लव तो आखु पद किलिए से यह अचल थई जाए से यला के सक्त निश्तित थे जाए यहला आपणें कई शक्तित तरंग लंबाई धरावता तरंग निश्तित था उखांग लव तारंग निश्तित 要खांग अलग आंज श. वरूप छे तो आईवी जारे सकती धरावतु तरंग कोई अणू उपर आथवाथ पर्माणू उपर आपात करवा मा आवे त्यारे ए पूतानी सकती मुझब अणू माँ विविद कारियों करे छे अथवाथ विविद सक्रांतियों करे छे मित्रो अहिया तमें जोई शको छो के तरंग लंबाई जे छे ए ब्यक्रमिक स्रूंग अने घर्त वच्चे नू अंतर छे अपने हमना अगववाद करिए फ्रिकवंसे एले आवरुत्ती छे शू छे तो एकम अंतर मां एकम समय मां तो एकसेकंड नी अंदर कितला साइकल्स तरंग ना पसार थाए छे एदरसावती संख्याने फ्रिकवंसी अंतर मां दाखला तरी केतला वेव समय आत्वा तो यहना केटला साइकल्स आवेला छे दरशावती संख्याने वेव नंबर केवा मां आवे चे तो मित्रों आम पायानी थोडीक समझ तरंग नी मेल व्याप पची आपड़े वात करी कि यह तरंग जेछे मैं अमणा तमने स्ट तरंग लंबाई धरहावैं चैए मित्रो तमैं तम्हें तम्हारी स्क्रीण उपर इलेक्ट्रो मैगनेटिक स्पेक्ट्रम जुई रहाएचो अन्य आमें जो चो कि डाबी तरप कोस्मिक तरंग थी लाई ने चेक रैडियो तरंगो सुधीना विवित विभागो आवेला चैए पच्छी एक्स्रे तरंगो पच्छी यूवी यहलेक अल्ट्रावावलेट विजीबल आईयार माइक्रो रडार ने रेडियो सुधी ना वीवित विभागो छे पित्रो कोस्मिक तरंगो पाईया तामे जो वेवस जुओ छो तो यहां वेवस नाना छे जम जमनी तरब जाओ यहां वेवस मोटा थता जाई छे लिए रेडियो तरंगो सुधी मोटा वेवस छे अन तमे जुओ छो कि बे शुरूंग वच्चे नूं अंतर एला जेना आपने लंबाई अन सक्ति यह बदू व्यस प्रमाण मां चे ना बदू सम प्रमाण एटले के जमनी तरब जता यहले के कोस्मिक तरंग थी रेडियो तरंग तरब जता सक्ति आवुरूत्ती अन तरंग आक्तरणे घटे छे तो अवे हुँ चार-पांच स्टेटमेंट आना अधार सक्ति यह बदू सक्ति धरावता कोस्मिक तरंग थी लईने सवथी ओची सक्ति धरावता रेडियो तरंग सुधी ना वीविग विस्तारो धरावता आखा पटने इलेक्ट्रो मैगनेटिक स्पेक्ट्रम तरीके ओडखवा मा आवे छे मित्रो यह अनुकूरता खातर विविद तरंग लंबाई अत्वा सक्ति ना जोनने चोक्कस नाम आपपा मा वेलू छे अने परिना में गेमा तरंगो, एकसे तरंगो, यूवी तरंगो यह दरेक नोच उक्कस विस्तार होई छे अने ए विस्तार ने अनुरूप्यानी तरंग लंबाई आवरूत्ती ना सक्ती दर्शावा मा आवे छे लेक्ट्रो मेगनेटिक स्पेक्ट्रमनो अपड़ा अब्ध्याज करे अवमा विवीद तरंग लंबाई धरहुता तरंगव 투 अथक्त्रेश अलोच wash तरफ जता वधे छे एटले फ्रिक्वंसी जे टेन देस्टू ट्वेंटी थी लईने टेन देस्टू थी सुधी आ तरफ घट्ती जाई छे तो तम्हें जोई शको छो के बाउज यहां गेमा तरफ जे चे अती सुक्स में परमाणू ना नुक्लिय जिटला कदना होई छे दर्श्यमान विभागना तरफ जे चे ए बेक्टेरिया जेकली साइज ना होई छे इन्फ्रारेड तरफ जे चे ए धुन्ना रचकणो जेटला होई छे माइक्रोवेव जे चे ए लगभग टाकणी नी टोच थी लईने लगभग आपणी नक जे चे एनी साइज जेटला तो आम परमाणूना नुकलियस ती लईने माउंट एवरेट सुधी नी विशाड रेंज धरावता आखा जे वणपड जे छे एनना इलेक्ट्रोमेगनेटिक स्पेक्ट्रम तरीके उडखवा मावेचे मित्रो आ इलेक्ट्रोमेगनेटिक स्पेक्ट्रम नो बिजू तम नहीं बतावेलू छे अनन तम्हें जूई शको छो कि गयमा तरंग तीलेईने रैडियो तरंगो सुधी नो जे आको विश्तार छे एमा ती मात्र आ जे विश्तार जे छे जे विजीबल तरीके उडखाई छे एज रंगीन छे एमा जानीवाल एपीनारा सात रंगो नो कार्यक शेत्र जे छे ए मात्र विशीबल विभागना द्रश्यों नेच क्याप्चर करी शके छे त्वा तो एटलू जेनू कार्यक शेत्र छे एटले दुनिया मा जे देखाई छे एज होई छे उन नहीं मित्रो परन्तु गणिवदी वस्तु एवी छे के जे इन विजीबल मित्रो यहां विजीबल विभाग ने वदू जुम करी ने पाचो तीजा मा बतावे तमें यू जो विजीबल रिजियन चे क्या थी तो जामली धी लही ना जानी वाली पीना रातो सुदी नो आखो विस्तार जे छे ए द्रश्यमान विभाग छे विजीबल विभाग एनी पहला UV विभाग आवे छे औने पची IR विभाग आवे छे एटले के जामली विभाग जामली कलर नी पहला उतो विभाग जे छे एने अल्ट्रा वायोलेट तरीके उडखवा मा आवे छे त्यार बाद आको द्रश्यमान विभाग औने पची रेड ने पार करी ने तमें जा माइक्रोवेव औने रेडियो तो अहियां 200 नेनोमीटर थी 400 नेनोमीटर सी तुनो अल्ट्रावलेट विभाग 400 थी 800 वच्चे नो ये दर्श्यमानी विभाग औने त्यार बाद 800 थी उपर जाओ एटले माइक्रोन माँ पछी दर्शावा मावेशे ए इंफ्रारेट विभाग चालू थाई शे त्यार बाद माइक्रो अने रेडियो तम्हें जूँज यहां मिली माइक्रोन शे बरबर अने अहिं यहां नेनोमीटर छे तो आम तरंग लंबाई ने जुदा-जुदा एकम्मा दर्शावा मा आवेली शे मित्रो तम्हें जोही शक्सों कि दाखला तरीके हुँ एक चौक लोँ छू तो चौक नू एम को कि आ चौक नी लेंध केटली छे लंबाई तो तम्हें केसो कि त्रण इच के चार इंच छे अथवा तो पांच के साथ सेंटीमीटर से यू केसो हुँ कि बेंचीस जे छे एनी लंबाई केटली छे तम्हें तर्तर च केसो कि अंदर के 20 मिटर ना अथवा तो 10 मिटर ना अंतर है छे हुँ स्टूडियो मा घांधीनगर मा बेटो चू तो आज थे कि अम्दावाद केटला अंतर है तो तम्हें अंतर के चैसो कि मैं 25 किलो मिटर ना अंतर है बहुझ सहज ताथी में सेंटी मिटर फूट पची मिटर अने क मी तो अंतन नानुँ है तो नानो यूणिट वापर वामी अचे , आपने प्रष्ण नहीं था Hierक्या मगर्ड़ीक बाक कर्ड़ी षथ वपराई उछे के इन्फारेड ने अंदर के माइक्रोन वपराई छे अथवा तो एन्मर जारे रेडियो तरंगों वापरी छे तो अहियां तरंग लंबाई जे जुदा जुदा एकमों मां वपराई छे मित्रो अहियां तमें जोई शको छो के जुदा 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 विभाग ना इलेक्टो मैगनेक्निक स्पेक्टरम ने अंदर जुदा जुदा विभागों जे छे ए जुदा जुदा प्रकार नी शक्ती धरहावे छे हवे एना उपियोगो पन कुदर दिनी जुदा होई शक्ये छे मित्रो तो कोस्मिक तरंगों थी लईने रेडियो तरंगों सुदि नो जे विस्तार जे छा आखो एनी आपने जो विदीवत लाइन सर शरुवात करिये तो एमां सौथी बेलो कोस्मिक तरंग नों विस्तार समीक तरंग में अद्यांक तर्यू चैनु कोश्मिक प्रूथव क्लूथ dem süntar तो अहीं आ तमारी स्क्रीन उपर तमें जिवा कॉस्मिक तरंगों जे छे ए खुबस सक्ति साहिद ये पछी गेमा तरंगों छे गेमा तरंगों जी तमें मित्रों परिचित छो तमने ख्याल हसे के रेडियो एक्टिव समस्थानिक जे होई छे एन आमाधी त्रण प्रकार ना कणों निकल छे आलफा कण, आलफा कण एटले हिलियम नो पर्माणू, मित्रों हिलियम नो पर्माणू जे छे ए पॉजेटिव चात दरावत वाई छे एटले नेगेटिव प्लेट तरफ आकर शाहिए छे त्यार बाद बीटा कण पन निकल छे रेडियोटिक समस्थानिक मा अने आगेमा तरंगो जे छे रेडियो एक्टिव समस्थानिक मा खुबत सकती साली तरंगो छे मैं तमने किदू के तरंग लंबाई ओची छे आनी अने एनरजी जे छे खुबत छे एटले आवा तरंगो जे छे आपड़े जाने चे उगणी सो बेतालीस ना विश्व आपनवाला जन्म्या तरहा तो आ गेमा तरंगो खुब सकती साली शे आवां सकती साली तरंगो मितो प्रस्णे धाय कि आ सकती धरावतू किरण जहारे अनू पर आपात करवामा तर्यारे सू थाय है હેતો તમદે જારે ગેમાં તરંગને અણું ઉકરવત કરોચ તેઆરે એ તરંગો જે છે જે આપણે જેએ આણું ના हुआ दामे जेहारां जेही जनु क्येंद्र करिके हुआ हैं મीत्रो આ ખુબસ સકતીધરાવતા ઘમા તરંગોં એ બાાંજં સકતી ધરાવતા કવાચે અને છે કેંદ્રમન પોંચે અને आपने मौसबार वणपट पन कईये छी, मित्रो टीवाई बेसी ना बंधानी रसायर सातर ना पेपर नियंदर एक मौसबार वणपट नू आखुँ चैप्टर छे, अने ये आना उपर आधारेच छे, तो मित्रो गेमा तरंगो आपात करवाती अनुमा केंद्रियस पिननी सक आपने मौसबार मौसबार वणपट तरीके उडखवा मा आवे छे, मित्रो ट्यार बात गेमा तरंग पछी तम्हें आगल जाओ तो एक्सरे तरंगो आवे छे, मित्रो एक्सरे थी आपने सव परिचित छी, कोग जगे आपने वागियो एक्सरेट थिव होए, हडकु तर तर डॉक्टर एक्सरे पाडवानू कहें, यहनो डिचनल यूज छे, एक्सरे तरंगो एटला सकती साड़ी छे, के मानसना मसल्स माथी पास थाई छे, पर हडका माथी पास थाई शकता नथी, परिण आमे जो एक्सरे वणपट द्वारा फोटोग्राफ्स लेवा माई, एक्सरे किरणो द्वारा, तो ए हाड़ पिंजर आपड़ू देखाई शे, तो हाड़ कू देखाई शे, अने एना थी तमने फ्रेक्चर थाईू छे के निके क्रेक पड़ी शे, आपने तत्ता जोड़की शक्किये शे, मित्रो आ एनो मेडिसनल यूज थे, पन आज एक्सर लंबाई और बंद खुणा विशे नी महाहिती आपए छे, तो मित्रो जो कोई अनुनो एक्सरे वण पटलेवामा आवे, तो ए आपड़ने अनुनी बंद लंबाई और बंद खुणा विशे नी महाहिती आपए छे, मित्रो तम्हें मोटे बागे जारे थीरी नू पिपर पन्द पन्द लंबाई 1.45 एंक्स्ट्रॉम छे अत्वा द्वी बंद लंबाई 1.3 एंक्स्ट्रॉम छे आ क्येम तो के आ साना आधारे मापी तो X-ray वर्णपट ना आधारे तो घनीवधी वक्त आपने आउँ वांचिये शिये के एक्सरे वर्णपट ने आधारे बंद झानवा माठे ठाई चे तो आ पण प्राउने माठ प्राउलेट तरंग पण प्राउड माठ शक्ती प्राउडि तरेवे थीकृ रिखे अन्व कुलिख tihr पीधर निक्ड़े अनु और नि-म संखी लों यांट करें रनीन कुलिकि अखोत कि लुकत फिंद ओग ये मैं सब्तिका डुपरणुना बयुत डुवेशत फेल अनुपर पय चोट यां भिशाखे भार यहता येच्छे क्येंद्र सुधी पहुंदता था पन आथ अंगि एटला सक्ति-फार नन्हुला चैनल शक्ति-दरावता था जह्तलिक आ तर्ण जेचे एक क्येंद्र सुधी ना पहुंचता મाત્ર બાર રેલા ઇલેક્ટોન ને ઉત્ય જીત કરે છે અનને તમે એસ્વઈના જે મીત્રોસે युवी वनपट मां सिख्या से के σिगमा टु सिगमा स्टार, n 2 सिगमा स्टार, π i2 π i2 श्टार, n 2 π i2 श्टार, अविजी सक्रांती हो थाई छे, तो आने इलेक्ट्रोनिय सक्रांती केवामां आवे जै, तो मित्रों ज्यारे युवी तरंगो अणुपर आपात करवामा आव त्यारे अनुमा जे परमाणू वो जे छे एना बहर ना इलेक्ट्रोन उत्य जित थाई चे लेक्ट्रनिक सक्तरांती थाई चे अन्ने एने काराने आपने वर्ण पट मढ़े छे आपने UV वर्ण पट तरीके उढखे छे अनने SYBSC ना सीलेबल्स मा आपने UV वर्ण पटनो अप ड्रग्स एनालिसिस थाई शे एमा जे एनू परसंटेक प्योरिडी सुधवानी होई चे एमा युवी स्पेक्टोस्कोपी नो उप्योग वधु प्रमाण मा थाई शे ने कॉंटिटिव एनालिसिस तरीके मित्रो युवी वर्णपट पछी तम्हें जम्नी तरब जाओ अपने आपड़े जोयुजे इलेक्टोमेगनिक स्पेक्ट्रम एमा तर्तज युवी ने अडिने जामली विभाग धराव तो आपडो विजिबल विभाग चालू धाई शे जामली थी लाल सुधिनो जानी वाली पिनारा आजे सात रंगो नो बनेलो विष्थार जेशे एन द्रश्यमान विभाग केवा मा आवे चे मित्रो यहम केवा जेके दुनिया रंगिन छे पन रंगिन दुनिया इटला माटे चे क्या द्रश्यमान विभाग चे जो इलेक्टोमेगनेटिक स्पेक्ट्रम माथी या दुनिया बदी ब्लेक एंड वाइट थही जाए तुकमा आपड़ा माटे आज रंगीन विश्तार जे छे आ द्रश्यमान विभाग ना तरंगो ने आभारी छे मित्रो आपड़ी आखनो वर्किंग एरिया पन आ द्रश्यमान विभाग छे मुटे बागे कोंपर से यजन ना कलर केम होई छे कलर प्रिंसीपाल जे छे ये केम होई छे येनो आधार आ द्रश्यमान विभाग ना शोशन उपर हो जे मित्रो आ द्रश्यमान विभाग ना त्रंगो की जे 7 रंगो धरा अवे छे एक कोई वस्तु अत्वा तो कोई पदार्थ अत्वा कोई संयोजन उपर पड़े अने एमाती रिफलेक्ट थाई ने आपणी आखमा प्रवेसे छे तो कोई पदार्थ उपर जारे आ सात रंगो धरावतो दर्श्यमान विभाग तरंग आपात करवा मा आवे अने जो ए पदा पदार्थ द्वारा द्रश्यमान विभाग ना तरंगो नू बिल्कुल शोषण ना थतू होई तो एवो पदात सफे दरंग नो देखाये छे मित्रो आना ती बिल्कुल विपरित जो द्रश्यमान विभाग ना तरंगो आपात करवा मा आवे पदात अने पदात बद्दा स साथे सात रंगों सोषण करीले तो एक पन दर्श्यमान विभाग नों तरंग रिफ्लेक्ट थाईने आपनी आँख मा प्रवेश्थु नहीं अन्य परिणा में ये पदात जी छे ए ब्लैक रंग नों आपने देखाई छे ये जो संपून सोषण करतो होए तो ये पदात आप करतो होए तो ये पदात रंगीन देखाई छे दाखला देखे सिंपल के सात रंगों पाइकिना पांच रंगों नूं सोषण थाई जाई छे अन्य ब्ल्यू और यलो रंग येमाती रिफ्लेक्ट थाईने बार आवे छे तो ये ब्ल्यू ने अलो भेगा थाईने आपने ग् दृशण मार थी आपन प्रात थाई छे अचले धर्श्यमान विभाग द्वारा जे वनपट मळ जेशे एने इलेक्टोनिक स्पेक्ट्रा केवां मा आवे छे अन्य डीवन डीनाइन इलेक्टोनिय श्पेक्ट्रा एउँ पेपर सिक्स निए स्ट्रक्चरल केमेस्ट्री मां आपणे टीवाइ बीए दि मां मित्रों भणिये चीए अन्य आमा इलेक्ट्रों इसक्रांती थाए चे तो आम UV औने द्रश्य मां आम बंद्ने विभाग ना तरंगो नी शक्ती एटली छे के A सु करे चे इलेक्ट्रों सक्रांती करे चे अनुमां अने पड़िना में आपणने अनुक्रमें UV अने द्रश्यमान विभागना आपणने वनपट प्राप थाई छे मित्रो अहिया मैं तमें स्क्रीन पर जुई कि समराइज करेलू छे कि गेमा तरंगों सौथी सक्ति सारी तरंगों छे अने त्या नुक्लियर स्पिन नी सक्रांती थाई छे X-ray तरंगों जे छे एना करता उची सक्ति धरावता छे पण ये अनुना बंधों ने तोडे छे अने पईना में आपणने बंद खुणाने बंद लंबाईनी महीती आपे छे UV अने विजिबल विभाग ना तरंगों मां इलेक्टोनी ये सक्रांती थाई छे आ त्रण वात आपड़े करी मित्रो हवे आगल जहिए UV ने विजिबल पछी IR विभाग आवे छे मित्रो IR एटले इंफ्रारेड विभाग विजिबल विभाग नो छेलो लाल रंग ट्रोस करीन आगल वदी आई आई आर विभाग नी शरूवात थाई छे आई आर विभाग नी सक्ती अगाउना तमाम करता ओची छे एटले के गेंगो नी जेम एक केंद्रा सुधी जवानु तो विचारिद नथी शक्ता आ तरंगो एटली सक्ती नथी है नामा परन्तु बाहर रहेला इलेक्ट्रोन ने UV के विजिबल नी जेम ए उत्तेजित करी शक्वा सक्षम नथी होता इले मित्रो आईयार तरंगो नी सक्ती ए इलेक्ट्रोन मा इलेक्ट्रोन ने केंद्रा मा रहेला नुकलियोंस ने उत्तेजित करवा माठे पूर्ती नथी अन्दे परिणामे आ तरंगो मात्र अणूमाना परमाणोंने स्थानांतर आपी ने हलावे छे आईयार तरंगो आपात करता अनू विवीद प्रकार ना आंदोलनो करे छे अन्ने आंदोलनी सक्रांती जैने वाइब्रेशनल ट्रांजीशन अत्वा तो सक्रांती केवा मा आवे छे मित्रो तो आम आईयार तरंगो नी सक्ति ए अनूमा विवीद प्रकार ना आंदलनों प्यदा करवा माटे शक्षम होई छे अन्ने परिणामे आपणने अनूमा रहेला बंध बंध जेशे वदगट था एने आपड़े स्टैचिंग आंदोलनों स्टैचिंग आंदलनों करवा माटे आईयार तरंगो जवाब दार होई छे अन्ने परिणामे बंध कोनी वच तो बंध सामा होई तो मुटे बागे कोई चोकस ग्रूप नियंदर तो कोई ग्रूप विशे अथवा तो बंध विशे नी आपणने माहिती आईयार द्वारा परहाब्त ठाई है मितलों आयार पछी माइक्रोवेव आवय चे माइक्रोवेव जे छे अंदूलनों पेदा करी शक्ति आईयार तरंगो तो माइक्रोवेव जे चे यह ओची शक्ति वाड़ा वाती मात्र परमाण उन्ने पोताना स्थाने फेरवेश है यह टलेका रोटेश करा आवे छे रोटेशनल आंदोलन जने केवा मां छे टांजीशन आमा थाई छे एटले माइक्रोवेव जे छे एक खुबज ओची सकती तरह अवे एना दियागल वर्दे तो रडार अने रेडियो तरंगों आवे छे खासके इने रेडियो तरंगों नों उप्योग जे छे ए एनेमार वर्णपट मां वधू थाई छे हवे तमें तमारी स्क्रीन उपर जोई शको छो के यूवी वीजिबल सुधी आपने वाद करी के त्याँ इलेक्टोन ये सक्रांती थाई छे इन्फ्रारेड जे छे एमां वाइब्रेशनल ट्रांजीशन थाई छे माइक्रोवेव जे छे एमां रोटेशनल ट्रांजीशन थाई छे औने रेडियो फिक्वंसी जे छे जेमां अपने एनेमार वणपट माड़ा जे एमां नुक्लियर अथवा तो इलेक्टोनिक स्पिन नू उत्तेजित करना दाई छे मित्रो आ बाबत तो आटले ती आटली सुधी नी जे ग करता ओची सकती रिक्वार्मेटे वा अंदोलोनों करवानू और त्यार बाद रोटेशन करवानू आ बदा कारियों अनुरूप थाई छे ने बहुँ लॉजीकल छे पॉन अहीं तमें जो हो छो तो आहीं फारी पाची नुकुलियर स्पीन आवी सामा एनेमार मां तो नुक अहीं शू करवा मावेशे नेमार मां तो के के मैगनेटिक फिल्ड नी मदद थिया वन पट लेवा मावेशे इटले एम कई शकाए के बीजा बद्धाज स्पेक्ट्रसकोपी नी अंदर बाहिया कोई परिबन नी मदद नी जरूर न थी पॉन एनेमार नी अंदर मैगनेटि अनेमार स्पेक्ट्रसकोपी जेशे रेडियो तरंगो ना उप्योपी थाई छे परन्तु त्या मैगनेटिक फिल्ड नी हाजरी अनिवारिये छे मित्रों हवे आपने स्पेक्ट्रसकोपी नो अभ्यास कर्यों एमा तरंग सू छे नी वाद करी एनी साथे संक्राला पदो व बदे छे ने सक्ती मा घटालों थाई चे बदी चर्चा करी आ तरंगो जुदादा विभागना एनी विशेस्ता सू छे ये अनुपर आपात करवा मा आवे त्यारे अनुमा कया प्रकानना कारियों के सक्रांति करे एनी वाद करी एनने अनुर्सरंगिक कया कया वर्णपट आने बहुस्वावीक छे के कारिय मit चेंद्ध्रिया सक्क्रांति थती योग 시작म चेंद्ध्या प्रआप् करेंट रिक पर हो सक्य ने वाजिस्ता सूर्चा करेंपरी कुद को मा थी प्राप करे से स्पेक्टरा मला मित्रạt तो स्पेक्टरा अब आव साधतनों कोई स्पेक्टर स्पेक्टर स्पेक्ट्रपोटोमेटर होए विजीबल स्पेक्ट्रपोटोमेटर होए आई यार होए यह यह जंदल फॉर्मेशन जेशे ए मैं यह दर्सावा प्रेयतने करे लो चैंद अमें तमारी स्कीन पर जोई शको चो के सव प्रथम सोर्स होई छे सोर्स एटले जेते विभागना त स्पेक्ट्रोस्कोपी नो अभ्यास करता होए यह विभागना तरंगो उस्सर्जित करे यह सोर्स केवा मा आवे चैंद तरंगों जेशे यह बद्धी तरंग लंबाई धरावता होई चैंद प्रिजम अने ग्रेटिंग जेवी प्रकासी प्रणालियों द्वारा यह विभे द्रस्यमान विभागना वर्णपटनी अंदर तमने ख्याल छे के जांबली थी लईने लाल सुधी सात रंगों छे ए सफेद रंग नो प्रकास ज्यारे अनू उपर प्रिजम उपर आपात करवा मा आवे चैंद तो सफेद साते सात रंगों मिक्सज होई चैंद ज्यारे विभेदन करी ना चुटा पड़ी आप पनू कारिया तो प्रिजम ग्रेटिंग वगेरे जेवा जे साधनों प्रकासिये प्राणलियो ए तरंग लंबाई नू अनूसार ये प्रकास ना विभेदन करिया आपै छे और आ विभेदित प्रकास माने तमारे जे इच्छी प्रिजम ग्रेटिंग पची स्लीट आउपरांत प्रकासिये फिल्टरो आव जानी मदद थी इच्छी तरंग लंबाई हूं सेंपल उपर आपात करी शकूँचू मित्रो तमें जोई शकोँचो कि यहां सेंपल उपर इच्छी तरंग लंबाई हूं आपात करूँचू अने एमाती अमुकनू पदार्थ द्वारा आता तो सेंपल द्वारा सोषण थाई छे अने सोषण थया सीवाएनो पार गमन पामेलो प्रकास देचे डिटेक्ट आउपर पड़े छे अने एनी त्या नोद लेवाई छे आना दारे केटलो आपात करियो तो बात थाई ने के वाम आवे तो एने वर्णपट तरीके उलख वामा आवे छे मोटे भागे जुदावजा विभाग ना तरंगो अनुसार जुदावजा स्पैक्टर आपन ने प्राप्त थाई छे मित्रो सव प्रतेम आपने सोर्सनी वाद करी सुमेत अमना वनाज वाद करी तो गेमा मोटे भागे रेडियो एक्टिव आइसोट्रोप ने सोर्स तरीके वापरवा मा आवे छे यूवी मां हेड्रोजन डिस्टाज लेंप ने सोर्स तरीके वापरवा मा आवे छे द्रश्यमान विवाग मां टंग्स्टन फिलामेंट वापरवा मा आवे छे आया नी अंदर सिल कार्बाइड नो ग्लोबर अथवा तो नंस ग्लोबर वापरवा मा आवे छे के जह मां थी जेते विभागना तरंगो उस्सरजित थाई छे मित्रों अहीं तम्हें माक करियो छे के दाखला तरीके यूवी तो यूवी नी अंदर मुटे भागे आओ वर्ण पट प्राप थाई सोषण विरूत तरंग लंबाइन वालेक छे महत्तम शोषण उपर नी तरफ हावे छे में सोषण दरस आवे लागे पड़ आई आर तमें जारे अभ्यास कर सो तो आई आर मां आउँ उल्टा पीक जुवा माले चेले के पीक नीचे नी तरफ होई चे ताम थवानू कारण सु तो के सोर्षन नहीं पड़ यहां पार्गमन दर्शावेल हो चे मित्रो ट्रांस्मिटन्स अपने जानी चे के 100 टका अपल्ब होई तो जो सित्ते टका सोर्षन थे तो तीस टका पार्गमन थाई और जो 50 टका सोर्षन तो पार्गमन थाई अन्य प्राप राप्त थाए चे मित्रों एक सरख्स भात करूं तमने के मोटे बागे आ जोग शोटे यह ना थी तमने कोई ख्याल नती आउता हो तो दोस्तों मोटे बागे स्पेक्ट्रा जोईने आपनने हो थाए कि आँ सू छे डाखला थारीके एक नानो उदमने अमस्तों जोग सकाई इतला माटे कि एक व्यक्ति माधा पड़या यह ऑस्पिटलाइज करया यह अमने फ्यक्चर था यह लूँ अतू ले मोटे बागे खबर काडवा ब यह होस्पिटल माँ छे एक व्यक्ति कंटाले लिए वस्ता माँ चे एक काका आवे छे अने पूचे शे बदू फरी थी पेला यह मनी वाद करया चेक आई वितना सवारे निकलियो गाई ना देखाई एक्सिडेंट थो और जागियो तारे होस्पिटल माँ हतो पेला बही ए खबर पड़ी तो आपड़ी परीष्टिति काका जेवी छे तो अहीं जे त्रण प्रकार ना जे स्पेक्ट्रा आपेला म्यामना दर्शावे यूवी तो तमें स्क्रीन पर जोई शको शो तो यूवी स्पेक्रा तमें जूओ तो मुटे बागे कोई आर्ष्णों विध्यार स्पेक्ट्रा ने तो आपने एक्सपर्ट बनवू पड़े एनालिस्ट बनवू पड़े तो यूवी आईयार के एने अमार वर्ण पड़ जोई औने कई-कई बाबतो निहाजरी आथा तो कई बाबतो अनू धरावे चे एनू एजम्शन करू एनू इंटरप्रिटेशन करू ये बहु महत्वनी बाबत चे एटले स्पेक्ट्रोस्को पीना अभ्यास मां एक केमिस्ट तरीके आपड़ी जवाबदारी एछे के ए वर्ण पड़ोने प्रोपर अभ्यास करवो औने ए वर्ण पड़ोने आधारे कईक इंटरप्रिटेशन करी अनू मां क्वालिटेटिव औने कॉंटिटिटिव एनालिस्टिव मदद रूप जे स्पेक्ट्रानू अर्थ गटन ये बहुं महत्वनों मुद्दों जे छे मित्रों बीजी बाबज्य छे ए सेंपलिंग टेक्निक्स चे चे समय ना अभावे आपणे बहु लांबू नथी कई शक्ता पन मित्रों जेवीते सोर्स नी वाद करी प्रिजम नी वाद करी एवीते बीजी एक वाद करू चुँ सेंपल नी तो सेंपल शू छे मोड़ों तो सेंपल ये कि प्योर पदार्त नथी पन पदार्तनू 50कोट्यों मेटर मुकी ने वनपट लए शक्की मुखी लें तो मिंक वुकी ये ने वनपट लें तो जारे द्रावच बनावी ने वन थानद व के वो हो पनक Medal અચ્રણ , નુહુ ન નુવુ ન્વં ખુણે , નો નિવં ભુત્ય નુથ નું નું ધ૮ર્લામથ નું નું दर्शा उतो होई द्रावक क्यों होई जेते विभाग माटे पार दर्शी हो जुए बीजु महत्वनु धावणनु बाबत एछे के पदार्त ने पूरे-पूरो अगारतो हो जुए त्रीजु के पदार जे छे एनी साथे रियेक्शन ना करतो हो जुए अने हाल बहुं उच् स्पेक्ट्रा लई शक्किये मित्रो तो सेंपलिंग टेक्निक्स मा एवु होई छे के पदार्त नुँ योग्यद द्रावक नी मदत्ती द्रावण बनावा माँ आवे छे गणी वखते पैलेट आईयार नी वाद करिये तो पैलेट लेके टेबलेट जुँ बनावा माँ अने एनि अंदर के बीयार करवा माँ तो के बीयार अ फपार दर्शी छे होई जो सेंपल मoya हो हुआ बहार्ती ंुमेरा ता बधा पताहर閱 सेंपलिंग बनावने मतार्त रांसपरांड होई मुझा श्यु जएश्य होई और ब्हान वएं छेश्यांज होना है वुझा अकिक सेल वापर उचो के जैमा तमें सेंपल भरवाना चो ए पात्रो पण जेते विभाग माटे पार दर्शी होवा जुई है तो मित्रो स्पेक्ट्रोफोटोमिटर द्वारा जेते विभाग ना तरंगो आपात करी अने ए तरंगो नी सक्तिन अनुरुप जे सक्रांती थाई छे ए ये सोशन विरुद्ध तरंग लंबाई अथ वा तो आवरुत्ती सोशन ना लिधू अने ट्रांस्मिटन्स लिधू होई तो पण बनी शके तो आम एजे स्पेक्ट्रा दुरवा मा आवे शे एनने आपड़े वर्णपट कहिए शे युवी आपात करया हो तो युवी पड़ प्राप्त थाई शे अने दरेक वकते सक्रांती जुदी-जुदी राजे तो आपने जुदात जुदा प्रकार नी महीती प्राप्त थाई तो मित्रो आजना जमाना नी अंदर स्पेक्ट्रोस्कोपिक टेक्निक्स नो उप्योग व्यापक बनेव चे एवा संजोगो स्पेक्ट्रोस्कोपी नैँ पर्न एक कंणू माट एक करता वधार्य स्पेक्ट्रा लेवा है जुदीजि स्पेेक्ट्रोस्कोपी थो उप्योग करवां मारे तो आपने जुदी-जुदी महीती प्राप्त थाई शकर छय तो आपने इलेक्ट्रोन विशे नी महीती प्राप्त थाई शे एसीवाई जो आईयार तरंगों उप्योग करें तो आंदोलन थवाने काराणे आपने चोकस ग्रूप अथवातो चोकस बंध विशे नी जानकारी प्राप्त थाई शे तो आम जुदा-जुदा जुदी- प्रमाणे के क्वालिटेटिव औने कॉंटिटेटिव यहां बन्ने प्रकार नूँ एनालिसिस आपने करी शक्ये छे मित्रों आईयां आखी स्प्रेक्ट्रोस्कोपी मां एक बिजी बात पन जुड़े सामिदा के अत्यारे एक करता वधारे साधनों नो एक साम्तों उप्य योग बधे जव्यापक बनियो छे दाखले के लेंड लाइन फोन हता त्यारे आपने एक दोड़ा साथे जूड़ाईने वात करवी पड़ती थी पॉन त्यार बाद मानासने बाबत मां कंट्रावा मेंटे कोडले स्पॉन नी सरुवाद थाई पड़ एमा पन चोकस रेंज बधू ज आजे मोबाईल मां शक्य बनियो छे यले के मोबाईल मात्र वात करवा पूर्ता नहीं घणा बधा एंटरेटाइंटमेंट ना साथनो यूज करवा मांटे मोबाईल नू अंदरस बधू समाविष्ट करवा मां आवियो छे मित्रों एवीज रीते आजे मात्र सेपरेटिंग टेक्निक्स एकली नो जुदो उप्योग पछी कॉलिटिटिटिटिव एनालिसिस माटे बीजी पद्धति नो उप्योग यू नहीं पन साधनों नू एटेश्मेंट करवा मां दाखला देखे लसी लिक्वीड क्रोमेटोग्राफी नो उप्योग जे छ मास स्पेक्ट्र सिकोई उप्योग जे छे एक कॉलिटिटिव एनालिसिस माटे त्वा तो अनू पन्नीक्व बंद्धान सोधवा मां दाखला न था तो एलसी एमेस एमेस हैं त्रण साधन होनें 20 साधन होनें एक एक बिजग साते एटेच करी नहें एलसी चाहते UV-डीटेक्टर तरीके जोयंट करेंु Heather मां स्प्योख करें। इंडस्ट्री मां सरुवाद थाई चे ने वधू पॉप्यूलर अने वधू एक्यूरेट बनियु चे तो मित्रो सईयो जनो ना केमेस्ट्री नी वाद आपने जारे करता हो ये तेरे एनालिसीस ए बहु महत्वनु अंग चे अने एनालिसीस मांटे आवी स्पेक्टोस्कोपि टेक्निक नो उप्योग ए बहुज इंडस्ट्री मां महत्वनु पूर्वार थाई छे तो मित्रो आ रस्प्रद विशय नी पायानी बाबतों में एटला माटे तमारी समग स्रजू करी के मोटे बागे हूँ बने चे के SY ने अंदर UV भणायू, TY ने अंदर IR, NMR के मास के बिजु तम्मे केपन बने जुदाउदा साहेब हो ये भणायू होई पौन एना पायाना सिद्धा नतों विशय आपने जानता ना होई ये तो आजे आपने बाउज सरस स्पेक्टोस्कोपी ने इंट्रोडक्षन तमने आ भारा एकत्रित करिये छिए औने सौती महत्वनी बाबत जे छे एक कोई एक व्यक्ति एजा केमिस्ट एनों सारा एनालेसिस्ट बनवू एनों प्रोपर इंटर्पीटेशन करू ए सौती अगतिनी बाबत छे तो आजे आटली वार्थ कई अने विर्मों चू अने मने आसा छ कि तमने अवश्य आबाबत आजे विशाई जेशे एमा तमने मजाविय से नमस्कार आपार अने मैंस्ट प्रोपर आजे टारS वार्श प्रोपपार Sanmu ओन सारुHAHA झाल झाल